तो पहले हम देखते हैं कि मेरा रेवेन्यू इस जनरेशन मेथड से क्या था। तो पहले महीने आप देख सकते हैं थर्टी सेवन डॉलर्स था, दूसरे महीने सेवेंटी टू पे चला गया, फिर डबल हो गया वन फोर्टी टू पे चला गया, फिर वन फोर्टी फोर तकरीबन स्टेबल रहा, उसके बाद टू हंड्रेड तक पहुंच गया, उसके बाद टू सेवेंटी फाइव पे चला गया। तो छः महीने के अंदर ज़ीरो से स्टार्ट करके ये टू सेवेंटी फाइव तक पहुंचा है। उसके बाद थ्री फोर्टी डॉलर्स हो गया, उसके बाद फाइव ट्वेंटी एट डॉलर्स, नौवें महीने थोड़ा सा कम हो गया, फोर ज़ीरो सिक्स हुआ। उसके बाद आप देख सकते हैं फिर से इंक्रीज होना शुरू हुआ 522 और ग्यारहवें महीने ये 663 डॉलर्स पे पहुंच गया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक लेजिट मेथड है जिससे मैंने खुद भी इस्तेमाल किया है और एक्चुअल पैसे कमाए हैं यूएस डॉलर्स में और पैसिवली। तो वो क्या तरीका था और किस तरह आप भी इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, तो ये देखने के लिए आपने वीडियो को एंड तक देखना है। और ऑफकोर्स ये हर बंदा नहीं कर सकता, इसके लिए आपको थोड़ी बहुत नो how होनी चाहिए प्रोग्रामिंग की, थोड़ी बहुत आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अगर आपका बैकग्राउंड किसी भी प्रोग्रामिंग फील्ड से है, वेब डेवलपमेंट हो गया, गेम डेवलपमेंट हो गया, पाइथन प्रोग्रामिंग हो गया, या अगर आपको साइंसेस में ऐसा शौक है तो फिर आप ये मेथड अप्लाई कर सकते हैं। अगर एक बंदा जिसके पास बिल्कुल भी प्रोग्रामिंग का नॉलेज नहीं है वो भी ये कर सकता है, लेकिन उसके लिए काफ़ी मुश्किल होगा या फिर उसको कोई हायर करना पड़ेगा। लेकिन इसकी बेस्ट बात यह है कि आपने थोड़ी देर के लिए एफर्ट डालनी है, उसके बाद ये मेथड जो है ये पैसिव हो जाता है, ये आपको मंथली इनकम देता रहता है और विद टाइम ये खुद ऑर्गेनिकली इंक्रीज भी हो सकता है। तो ये किस तरह होता है और एग्जैक्टली क्या ऐसी डिटेल्स हैं, किस तरह इसको स्टार्ट किया जाता है, किस तरह इसको स्केल किया जाता है, और जो सबसे मेन बात है कि अगर आपके नंबर्स अच्छे हो जाएं तो फिर आपने क्या करना है, फिर एक सीक्रेट रेसिपी है जो कि मैंने खुद भी अप्लाई की, वो आपने अप्लाई करनी है और मैं आपको दिखाऊंगा केस स्टडीज़ के साथ, एग्जाम्पल्स के साथ, वैल्यूज़ के साथ कि लोग किस तरह चालीस हज़ार डॉलर पर मंथ तक इस मेथड से कमाते हैं। तो let's go ahead and start the video. अच्छा, ये मेथड स्टार्ट करने से पहले हमने दो चीज़ें डिस्कस करनी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, इससे पहले कि हम जाके Passiveincome को डिस्कस करें और किस तरह ये जनरेट होती है। तो सबसे पहली जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है वो है गेट रिच क्विक। अब ये जो गेट रिच क्विक स्कीम्स होती हैं ना, सबसे पहले आपने इनको अवॉइड करना है। ये कोई भी अगर आपको कहता है ना कि आपके पैसे मैं आपको डबल करके दे देता हूँ या ट्रिपल करके दे देता हूँ,
इक्कीस दिन में पैसे डबल? हाँ नहीं, मुझे इंटरेस्ट है, बहुत इंटरेस्ट।
तो आपने एहतियात बरतनी है, आपने देखना है कि ये वाकई लेजिट तरीका है कि नहीं। अगर आपको कोई कहता है कि ये मैं आपको जी चालीस परसेंट, पचास परसेंट या सौ परसेंट इंक्रीज दे देता हूँ छः महीने के अंदर, तो आपने बहुत एहतियात बरतनी है, आपने अच्छी तरह देखना है कि क्या ये लेजिट तरीका है कि नहीं। दूसरा, आपने इन चीज़ों को टोटली अवॉइड करना है अगर ये लॉन्ग टर्म नहीं है। आपने उन चीज़ों में इन्वेस्ट ही नहीं करना, अपना टाइम ज़ाया ही नहीं करना जो कि लॉन्ग टर्म में नहीं चलेंगी। आपने Passiveincome जनरेट करनी है छोटे पैमाने पे, छोटे स्केल पे, आहिस्ता आहिस्ता उसको इंक्रीज करना है। अगर आप स्टार्ट में ही ज़्यादा सारे पैसे इन्वेस्ट कर देंगे फिर आप जाके फंस सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ अपने दोस्त की, उसने पंद्रह हज़ार डॉलर इन्वेस्ट किए, किसी ने उसको कहा कि हम आपको छः महीने के अंदर थर्टी परसेंट आर ओ आई देंगे, थर्टी परसेंट इंक्रीमेंट आपको इंक्रीज मिल जाएगा, प्रॉफिट मिल जाएगा। तो वो बड़ा खुश हुआ, उसने कहा जी मैं इन्वेस्ट कर देता हूँ, और वाकई उसको छः महीने बाद थर्टी परसेंट रिटर्न मिल गया। अब वो पंद्रह हज़ार उसने ट्राई कर लिया, तो अब उसने ज़्यादा करना था। अब वो उसने किया कि उसने पचास हज़ार डॉलर डाल दिए। अब जब उसने पचास हज़ार डॉलर डाले तो आज दो साल हो गए हैं, वो पैसों के पीछे ही भाग रहा है, उसको ना प्रॉफिट मिला है और ना उसको प्रिंसिपल इन्वेस्टमेंट अपनी वापस मिली है। तो ये चीज़ें आपने बहुत ध्यान रखना है कि अपना टाइम और एफर्ट जो है ना गेट रिच क्विक स्कीम्स में मत डालें, हमेशा लॉन्ग टर्म और स्टेबल इनकम सोर्स के ऊपर तवज्जो दें। हमारा पॉइंट नंबर टू जो है वो है जेनेरिक वर्सेस स्पेसिफिक। अब इसका क्या मतलब है भाई, जेनेरिक वर्सेस स्पेसिफिक? जेनेरिक वो है जो आम चीज़ है और स्पेसिफिक वो है जो मखसूस है। तो इसमें आइडिया का क्या ताल्लुक है, इससे हम सीख क्या रहे हैं? तो बेसिकली आपका आइडिया जो होता है या वो ज़्यादा जेनेरिक होता है या वो ज़्यादा स्पेसिफिक होता है। फॉर एग्जांपल एक जेनेरिक आइडिया ये हो जाएगा, लेट्स से मैं एक नया फेसबुक बना लूँ, तो ये चीज़ बहुत आम है, इस तरह के बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, ये बनाना भी आसान है और इतनी मेहनत इस पर नहीं लगती, तो इसके अंदर कम्पीट करना बहुत मुश्किल है। तो जितनी जेनेरिक चीज़ होगी उतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन होगा। फॉर एग्जाम्पल आजकल वाइट लेबलिंग बहुत चलती है। अगर आपको वाइट लेबलिंग का नहीं पता तो बेसिकली आप किसी फैक्ट्री से कोई प्रोडक्ट प्रोड्यूस करवा रहे हैं, वो ऑलरेडी वो प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, आप उनके पास जाते हैं, आप कहते हैं यार ये टीवी जो आप बेच रहे हो ना, इसके ऊपर अपना लोगो हटा के मेरा लोगो डाल दो और मैं अपनी कंट्री में बेच दूंगा। तो ये बेसिक वाइट लेबलिंग होती है। तो इसमें अगर फॉर एग्जाम्पल हम सेल फोन्स को देख लें तो बहुत आसान है कि आप चाइना से कोई सेल फोन पकड़ लें और उसकी वाइट लेबलिंग कर लें, उस पर अपना लोगो लगा के आप सेल फोन्स बेचना शुरू कर दें। अब सेल फोन जो है हर बंदा यूज़ करता है और उसकी डिमांड भी बहुत होती है, लेकिन ये आइडिया बहुत बुरा है, ये नहीं चलेगा। उसकी वजह यह है कि ये बहुत जेनेरिक है और इसके अंदर कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है। इस चीज़ को एग्जीक्यूट करना इतना मुश्किल होगा क्योंकि आप ऑलरेडी जायंट्स के साथ लड़ रहे हैं, आप बेसिकली एप्पल के साथ लड़ेंगे, आप सैमसंग के साथ, हुआवे के साथ, तो ये सारे बड़े ब्रांड्स हैं जिनके साथ आपको कम्पीट करना पड़ेगा। तो आपने करना यह है कि हमेशा देखना है कि जो जेनेरिक चीज़ होगी ना उसके अंदर एंट्री बहुत ईजी होगी, मतलब हर बंदे के लिए वो एक्सेसिबल होगा। फॉर एग्जांपल मैं लिटरली जाके एक प्लगइन खरीद के ना पूरा फेसबुक बना सकता हूँ। इनफैक्ट जब मैं दो हज़ार आठ नौ की बात है, जब मैं स्कूल में पढ़ता था तो मैं स्कूल से काफ़ी तंग आया हुआ था, वो लोग कुछ चीज़ें अच्छी नहीं कर रहे थे, तो मैंने उनके खिलाफ एक वेबसाइट बना दी थी जिसके अंदर मैं जो वो गलत बात करते थे तो मैं उसको ऐड कर देता था, जो कि इतनी अच्छी बात नहीं थी, लेकिन बाद में मैंने उसको फिर एक थोड़ा न्यूट्रल कर दिया था। लेकिन मकसद उसका ये था कि उसके अंदर उस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे लोग आ रहे थे और आके डिस्कशंस कर रहे थे कि जो स्कूल कर रहा है क्या वो सही है, फिर उसकी इमेजेस वगैरह डाल देता था मैं, उस पर डिस्कशन होती थी क्या ये है क्या नहीं है। तो कहने का मकसद ये है कि उस वक्त फेसबुक कभी स्टार्ट ही हुआ था, इतना ज़्यादा मेच्योर नहीं था, और तभी एक आम आदमी मेरे जैसा उसने एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बना लिया था प्लगइन्स यूज़ करके। तो इट इज़ वेरी जेनेरिक, बहुत आसान चीज़ है कि कोई भी बंदा ये कर सकता है। तो ये करके आप कह दें कि हाँ जी मैं नेक्स्ट फेसबुक बना रहा हूँ या नेक्स्ट टिकटॉक बना रहा हूँ, तो ये चीज़ बहुत जेनेरिक है, इसके अंदर एंट्री टू बैरियर बहुत आसान है, तो इसके अंदर कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा होगा। तो आपने अवॉइड करना है जेनेरिक चीज़ों को। तो आप ये नहीं कह सकते कि एक चीज़ सबके लिए आंसर है, आपने अपना आंसर खुद ढूंढना है, अपना passiveincome का आइडिया आपने खुद ढूंढना है। मैं आपको डायरेक्शन दूंगा। तो अब आ जाते हैं हम अपनी डायरेक्शन पे कि हमारा जो थर्ड पॉइंट है ना वो बेसिकली हमारा passiveincome का आइडिया है। तो हमारा passiveincome का आइडिया जो है वो बहुत सिंपल है, divide a free service. अच्छा, अब आप कहेंगे अगर मैं एक फ्री सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ तो भाई मुझे पैसे कैसे मिलेंगे और ये फ्री सर्विस है क्या? अच्छा, अब होता ये है कि बहुत सी जब हम अपनी ज़िंदगी में चीज़ें कर रहे होते हैं तो हमें कोई एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम नज़र आता है। तो अगर वो प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर बेस्ड है तो हम उसको एक ऑनलाइन सोल्यूशन की तरह प्रोवाइड कर सकते हैं। अब होता यह है, फॉर एग्जांपल काफ़ी लोग होते हैं, काफ़ी टीचर्स होते हैं जिन्होंने पीडीएफ को कन्वर्ट करना होता है वर्ड में, ठीक है। तो वो ऑनलाइन जाते हैं और एक ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर वो अपनी फाइल ड्रैग करते हैं, वो फाइल पीडीएफ जो होती है वो वर्ड में कन्वर्ट हो जाती है, उसको फिर वो एडिट कर लेते हैं, उसके पैसे वगैरह कोई नहीं देते, वो बेसिकली फ्री कर लेते हैं। इसी तरह मैं एक सर्विस यूज़ करता हूँ, मैं आपको अभी दिखाऊंगा भी वो, जिसके अंदर आप वीडियो डालते हैं और वो आपको गिफ्ट बना के दे देता है। तो वो चीज़ काफ़ी यूज़फुल होती है ईमेल सेंड करने के लिए या डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में डालने के लिए, तो वो आपको ऑनलाइन फ्री सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। इसी तरह बहुत सी ऐप्स होती हैं जो आपको फ्री सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। तो आपने करना यह है कि आपने ये एक फ्री सर्विस प्रोवाइड करनी है लोगों को जो कि उनकी हेल्प आउट करे। अच्छा, ये मैं आपको जेनेरिक आइडियाज़ बता रहा हूँ, थोड़े से स्पेसिफिक हैं लेकिन अभी ये थोड़े जेनेरिक हैं बिकॉज हम ये इंप्लीमेंट हो चुके हुए हैं। मैं आपको कुछ ऐसे आइडियाज़ भी बताऊंगा जो कि अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुए और आगे इंप्लीमेंट हो भी सकते हैं। तो अभी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ आईपैड की। आईपैड के अंदर कैलकुलेटर ऐप नहीं है। आप ये देखें, आईपैड के अंदर कैलकुलेटर ऐप नहीं मौजूद। तो किसी ने क्या किया, जाके कैलकुलेटर ऐप बना दी। अब उस कैलकुलेटर ऐप को उसने फ्री दे दिया बेसिकली। अब अगर हम लेट से ऐप स्टोर पे जाते हैं और हम इधर लिखते हैं कैलकुलेटर, तो राइट इन द फ्रंट हमें यहाँ पे नजर आ जाता है कैलकुलेटर, कैलकुलेटर पैड एडिशन, ठीक है। अब ये जो है इसके अंदर कोई इन ऐप परचेज नहीं है, इसके अंदर डायरेक्टली आप इसको इंस्टॉल करके यूज कर सकते हैं, दैट्स इट. इसकी सारी सर्विसेज फ्री हैं। तो अब आप सवाल करेंगे कि फिर ये बंदा पैसे कैसे बना रहा है, अगर ये फ्री सर्विस प्रोवाइड कर रहा है तो पैसे कैसे बन रहे हैं? तो इसका आंसर बहुत आसान है। अगर हम इसकी कैलकुलेटर ऐप पे जाएं तो हमें नजर आएगा, ये देखिए यहाँ पे ऐड लगी हुई है। तो बेसिकली हो ये रहा है कि आप एक छोटी सी सर्विस प्रोवाइड करें। अब ये कैलकुलेटर जो है ये लिटरली बेसिक है, हर बंदा जो है वो सीखता है प्रोग्रामिंग के बेसिक्स में कि कैलकुलेटर कैसे बनाते हैं। तो उसने किया क्या है, उसने कैलकुलेटर बनाया और साथ में नीचे ऐड दे दी बस। तो उसको इस चीज़ का रेवेन्यू आता रहता है। उसने इसको बनाया ऐप की फॉर्म में। अब हमारे पास और भी बहुत ऑप्शंस हैं कि हम वेबसाइट की फॉर्म में भी बना सकते हैं, हम एंड्रॉयड ऐप की फॉर्म में भी बना सकते हैं। बेसिक आइडिया जो है आपका वो ये है कि आपने फ्री सर्विस प्रोवाइड करनी है और साथ में आपने एड्स चलानी है उस फ्री सर्विस पे। अब मैं आपको अपनी एग्जांपल देता हूँ जो कि मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। अगर हम गूगल पे जाएँ और मैं लिखूँ वीडियो टू इमेजेस, तो ये देखें ये हमारे सर्च रिजल्ट्स आ जाते हैं। तो अगर फॉर एग्जांपल मैं पहले रिजल्ट पे क्लिक करता हूँ ई जेड गिफ, तो ई जेड गिफ को अगर हम खोलेंगे तो आप ये देखें कि खुलते ही आपको एक ऐड यहाँ पे नजर आ रही है और एक ऐड आपको यहाँ पे नजर आ रही है। तो ये बेसिकली ऐड मॉडल के रेवेन्यू पे ही चल रहे हैं। आपने बेसिकली अपनी फाइल यहाँ पे अपलोड करनी है, उन्होंने उसको प्रोसेस करना है और आपको फाइल रिटर्न कर देनी है, उसी वक्त आपको कन्वर्ट करके दे देंगे। इसमें रीसाइज भी है, रोटेट भी है, क्रॉप भी है, कट भी है, जो बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, कोई इतनी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं है बनाने के लिए। और आपको मैं एक मज़े की बात बताता हूँ कि मुझे एक अभी आइडिया आया था पिछले दिनों और मैंने उसको लिखा भी और उसको इम्प्लीमेंट भी किया यूजिंग चैट जीपीटी। वो भी मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, तो आपने मेरे साथ ये सारी बात सुनते रहना।
अच्छा, अब ये जो है ईजी गिफ्ट जो हो गया, ये एक बड़ी अच्छी एग्जांपल है। लेकिन अब आप कहेंगे यार इससे पैसे कैसे जनरेट हो रहे हैं, ठीक है एड्स चला रहे हैं लेकिन कितने के पैसे जनरेट हो जाएंगे। अच्छा, इसका सवाल का जवाब हम बहुत ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। एक वेबसाइट है सिमिलर वेब डॉट कॉम, इस पर आप जाएं और जाके आप वेबसाइट का नाम लिख दें। अब मैंने यहाँ पे जैसे ये देखें सर्च पे मैंने क्लिक किया, देखिए मैंने लिखा ई जेड गिफ्ट और यहाँ पे E Z gift dot com आ गया। तो बेसिकली इनका कहने का मकसद है कि ईजी गिफ्ट बनाया। तो ये उनकी सारी डिटेल्स आ गई इस वेबसाइट की। तो अगर आप इसको देखेंगे तो इसके अंदर टोटल विजिट्स जो हैं, यहाँ पे अगर हम क्लिक करें तो ये आपको बता रहा है लास्ट मंथ के, अ, ये लास्ट मंथ के टोटल क्लिक्स हैं 6.3 मिलियन टोटल विजिट्स हैं पेजेस के। बाकी इसकी डिटेल्स भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, और इस तरह की सिमिलर वेबसाइट्स भी वो आपको दिखाता है। ये देखें, ये सिमिलर वेबसाइट्स हैं, यहाँ पे 25 मिलियन विजिट्स हैं, यहाँ पे 5.4 हैं, यहाँ पे 311 मिलियन विजिट्स हैं। अगेन ये ज़रा बड़ी वेबसाइट है। अब मैंने भी जो बनाया था वो थोड़ी छोटी वेबसाइट थी, उसके अंदर इतने ज़्यादा मिलियंस में तो नहीं आते थे, लेकिन मैं आपको उसकी भी वैल्यूज़ बताऊंगा कि मुझे कितने आते थे। अच्छा, अब हमें पता लग गया कि ये 6.3 मिलियन इनको आते हैं, व्यूज़ आते हैं, ठीक है। तो अब हम जाएंगे, अ, इस वेबसाइट पे जो कि हमें एडसेंस रेवेन्यू कैलकुलेटर है। अब इसके अंदर जाके ये देखिए हमने इसको डाल दिया 6.4। आप इसको ड्रैग आउट करके आगे पीछे कर सकते हैं। हमने इसको 6.4 पे डालना है क्योंकि that is what the revenue is, ठीक है, that is what the pages per month is, ठीक है। तो अब आप एडसेंस की वैल्यू देख लें, ये चार लाख तकरीबन अस्सी हज़ार dollar per year, per month नहीं है ये पर ईयर है। तो अगर हम इसको तकरीबन ये 48 बन रहा है, तो 48 को अगर आप 12 से डिवाइड कर दें तो आपको 4 मिलेगा। अ, तो बेसिकली आपको चालीस हज़ार पर मंथ इनको रेवेन्यू आ रहा है इन एड्स को, अ, चला के। तो ये बेसिकली टीयर 1 कंट्रीज हैं। अगर आप कहते हैं अच्छा टीयर 1 नहीं है तो चलो टीयर 1 में ज़रा यूरोपियन कंट्रीज अमेरिका वगैरह आ जाता है, चले आप टीयर 2 करके देख लें, उसमें भी 3 लाख आ रहा है। आप चलें उससे भी कम कर लें, अ, टीयर 3 कर लें तो उसमें भी एक लाख बहत्तर हज़ार आ रहा है। तो वैल्यूज़ बुरी बिल्कुल भी नहीं है, बेशक टीयर 1 हो बेशक टीयर 3 हो। तो मेरा रेवेन्यू था जो सिक्स हंड्रेड डॉलर्स तक गया था, उसके अंदर मुझे अराउंड सिक्सटी थाउजेंड, अ, पर मंथ आ रहे थे व्यूज़। तो अगर हम इसको 60 कर दें, 64 तक जा रहा है, चलें 64 कर लेते हैं, 64 तक आ रहा है। और अगर हम इसको टीयर 1 कंट्री करें, क्योंकि मोस्टली टीयर 1 और टीयर 2 का मिक्स आता है, तो और टीयर 3 भी थोड़े बहुत आ जाते हैं, तो इसके अंदर आप देख लें 4800, ठीक है, 4800। अगेन इसको हम, अ, 12 से डिवाइड करें तो हमें मिल जाता है फोर हंड्रेड डॉलर्स। तो फोर हंड्रेड डॉलर्स पर मंथ, अ, इसकी एवरेज बनती है, जो कि एक्चुअली not bad, अ, क्लोज है हमारी फिगर्स से। तो ये एक्चुअली आपको अच्छा गाइड कर रहा है, ये अच्छे नंबर बता रहा है आपको। तो बेसिकली आप क्या कर सकते हैं, इस तरह एक सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं ऑनलाइन, अपना आइडिया आप उसको, अ, इंप्लीमेंट कर सकते हैं एक वेबसाइट के तौर पे या फिर एक ऐप के तौर पे। और स-, सबसे बेस्ट बात यह है कि आप उसको सेल आउट भी कर सकते हैं इवेंचुअली। अगर वो अच्छा प्रॉफिट कमा के दे रही है तो आपको अगर ज़्यादा पैसे चाहिए एक बड़े आइडिया के लिए तो आप उसको सेल आउट भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारे पास वेबसाइट है फ्लिपा डॉट कॉम।
अगर आप इस वेबसाइट पे जाएंगे, ये नंबर वन मार्केट प्लेस है to buy and sell apps, digital services, domains and Shopify stores वगैरह वगैरह। तो इसके अंदर देखें आपको वेबसाइट्स मिल जाती हैं, उनके रेवेन्यूज़ वो बताते हैं। इसमें देखें आपको एक हज़ार छः सौ डॉलर पर मंथ आ रहा है रेवेन्यू, इसके अंदर सॉरी नेट प्रॉफिट है, ये छः हज़ार नेट प्रॉफिट आ रहा है, लेकिन इसकी इन्वेस्टमेंट भी देखें कितनी बड़ी है। तो लोग अपनी वेबसाइट को मेच्योर करते हैं, अपनी ऐप को मेच्योर करते हैं और उसको सेल आउट करते हैं। अब ये बहुत सी ऐसी कन्वर्टर ऐप्स भी होती हैं, तो लेट्स से हम इधर लिखते हैं कन्वर्टर और हमें क्या मिलता है हम देखते हैं। तो ये देखें हमारा रिजल्ट आ गया PDF converter and Word to PDF. तो इसके अंदर basically PDF to Word convert करें, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था। तो ये फिफ्टी एट थाउजेंड डॉलर का कोई बेच रहा है जो कि बेसिकली आईओएस ऐप है। तो अगेन ये बेसिकली फ्री सर्विस प्रोवाइड करके साथ में वो एड्स चला रहे हैं और उसका रेवेन्यू उनको आ रहा है दो हज़ार तीन सौ डॉलर पर मंथ। तो अगेन आपको इस तरह की बहुत से कन्वर्टर, जैसे ये पीडीएफ कन्वर्टर है, एट थाउजेंड का आ, कोई बेच रहा है, उसको तीन साल हो गए ये करते हुए। तो बहुत सी ऐसी आपको ऐप्स मिल जाएंगी, बहुत सी ऐसी आपको वेबसाइट्स मिल जाएंगी जो कि इस वेबसाइट पे बेच रहे होते हैं लोग। तो आप टोटली अपनी वेबसाइट एज अ बिजनेस बेच भी सकते हैं एट द लॉन्ग टर्म। अच्छा, अब मेरी वेबसाइट के बारे में आ जाए तो मैंने कैसे किया। बेसिकली जब मैं यूट्यूब के ऊपर अपने ट्यूटोरियल्स डालता था तो उसके साथ मैं एक कोड भी देता हूँ। तो हर ट्यूटोरियल का एक कोड आता है, तो वो कोड जो है मैं कहता था कि आपने यूट्यूब से डाउनलोड नहीं करना, आपने मेरी वेबसाइट पे जाके डाउनलोड करना है। तो जब लोग फ्री कोड लेने आते थे मेरी वेबसाइट पे, तो वहाँ पे मैंने एड्स लगाई होती थी, तो वो एड्स जब लोग देखते थे तो उसका रेवेन्यू मुझे आता था। तो ये चीज़ मैंने ग्यारह महीने तक ट्राई की, बिकॉज मैं अभी स्टार्ट कर रहा था, उस वक्त मैंने कोई पेड कोर्सेज नहीं डाले हुए थे। हुआ ये कि जब मैंने ग्यारह मंथ्स कंप्लीट हो गए और मैंने अपना पहला पेड कोर्स डाल दिया, तो उसके बाद मैंने सारी एड्स अपनी वेबसाइट से हटा दी, बिकॉज एड्स जो है वो उतना नहीं जनरेट करती जितना कोर्सेज जनरेट कर सकते हैं। तो प्लस जब आप किसी वेबसाइट पे जाते हैं और कुछ खरीदने और वहाँ पे एड्स हों तो वो एक लेजिट फील नहीं देती, एक प्रोफेशनल फील नहीं देती, तो आपको हमेशा एड्स हटानी पड़ती हैं। तो इसकी मैं आपको एक बहुत अच्छी एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप वीडियो टू इमेजेस पे ही जाते हैं तो इनमें से कुछ ऐसी वेबसाइट्स होंगी जिन पे एड्स नहीं है, जो कि आपको फ्री में दे रही हैं, लेकिन फिर भी उनमें एड्स नहीं है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं कैपविंक, ठीक है। अब हम कैपविंक डॉट कॉम पे जाते हैं। अब आप ये देख लें कि इस वेबसाइट पे आपको कोई एड नहीं मिलेगी, लेकिन आप इस पे अपलोड करके फ्री के अंदर कन्वर्जन्स कर सकते हैं। तो फिर ये लोग पैसे कैसे कमा रहे हैं? ये पैसे ऐसे कमा रहे हैं कि इन्होंने अपनी एक प्रो प्लान भी रख लिया हुआ है, एक फ्री प्लान है उसके साथ एक प्रो प्लान है। तो यही मेरा मॉडल भी है इस वक्त कि फ्री कोर्सेज भी होते हैं मेरी वेबसाइट पे और पेड कोर्सेज भी होते हैं, इसीलिए मैं वो नहीं डालता, अब एड्स नहीं डालता। पहले डालता था, अब मैं एड्स नहीं डालता। अब ये देखिए इसके अंदर फ्री प्लान भी है और इसके अंदर प्रो प्लान भी है। तो अगर आपकी वेबसाइट काफ़ी अच्छा अच्छी जा रही है और आप एक यूनिक चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं तो फिर आप उसको मोनेटाइज कर सकते हैं, उसकी आप वैल्यू करके उसका प्रो वर्जन भी निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप एक बहुत सिंपल चीज़ दे रहे हैं जो काफ़ी जेनेरिक है, जैसे ये कन्वर्टर्स वगैरह है, तो फिर आपके लिए बेहतर ये है कि आप उसको एडसेंस पे ही चलने दें। और एडसेंस का प्रोसेस जो है वो कोई डिफिकल्ट नहीं है, विद इन अ फ्यू डेज आप एक्सेप्ट हो जाते हैं और आपकी वेबसाइट पे एड्स रन होना शुरू हो जाती हैं। अच्छा, ये सारी बातें तो हमने कर ली कि हाँ भाई ऐसे हम पैसे जनरेट कर सकते हैं, लेकिन अब मैं आपको एक आइडिया बताऊंगा जो कि मुझे पिछले दिनों आया।
अपनी एक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए जो कि इस चीज़ में कन्वर्ट हो सकता है। तो हुआ ये कि मैं जब ये वीडियोस एडिट कर रहा होता हूँ तो पहले मैं इस तरह की वीडियोस नहीं एडिट करता था। फ्रंट फेसिंग वीडियोस जो है उसके अंदर आपको हर थोड़ी देर बाद जूम इन जूम आउट करना होता है। हर टू टू फोर सेकंड्स बाद थोड़ा सा जूम इन थोड़ा सा जूम आउट आपको करना होता है। तो अगर आप फॉर एग्जांपल 10 मिनट की 20 मिनट की वीडियो के अंदर ये कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा क्लिप्स जो है जूम इन जूम आउट करने पड़ते हैं, इंडिविजुअली कट कर करके आपको जूम इन करना है, फिर जूम आउट करना है, फिर जूम इन करना है। तो ये एक काफ़ी लंबा प्रोसेस है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम इसको एक बेहतर तरीके से अप्लाई करें। तो मैंने क्या किया, मैंने जाके चैट जीपीटी को बोला कि मुझे एक प्रोग्राम लिख के दो पाइथन में जो कि बेसिकली एक इनपुट वीडियो ले और उसको जूम इन जूम आउट करे एक रेंज के हिसाब से। तो मैंने रेंज दे दी दो से चार सेकंड, हर दो से चार सेकंड बाद वो वन से लेके one point three x zoom करेगा। तो बेसिकली अब मैं करता ये हूँ कि अब मैं उसके अंदर अपलोड करता हूँ अपनी फाइल पाइथन कोड के अंदर ऐड करता हूँ और मैं रन दबाता हूँ और अ, कुछ मिनट्स बाद वो मुझे आउटपुट फाइल दे देता है जिसके अंदर जूम इन जूम आउट सारा ऑटोमेटिकली हुआ होता है। तो मुझे उस चीज़ को करना नहीं पड़ता जिसको मुझे मैनुअली करते करते एटलीस्ट पंद्रह बीस मिनट और आधा घंटा लग जाता है, जिसकी वजह से मेरा टाइम भी ज़ाया होता है और ये मैनुअली टीडियस प्रोसेस है जो कि हर बंदा नहीं करना चाहता, और जब इसको ज़्यादा दफ़ा करने बैठ जाएँ तो फिर ये काफ़ी अनोइंग हो जाता है। तो इसलिए मैंने इस चीज़ को ऑटोमेट किया। अब मैं डेफिनेटली सोच रहा हूँ कि मैं इसको ऑटोमेट करके अब मैं एज अ सर्विस भी इसको प्रोवाइड कर सकता हूँ। मैं फॉर एग्जांपल इसको कह सकता हूँ ए आई जूमिंग या ऑटोमेटेड जूमिंग। तो लेट्स से automated zooming dot A I मैं खरीद लेता हूँ और अपनी वेबसाइट जाके इस पे ये चैट जीपीटी को ही कहता हूँ कि भाई इसको जो है ना पाइथन कोड से कन्वर्ट करके जावास्क्रिप्ट में लिख दे, और जावास्क्रिप्ट में अपलोड कर देता हूँ और उससे होगा कि कोई भी आदमी अपलोड करके अ, उसको कन्वर्ट कर सकता है, उसके अंदर जूम इन जूम आउट कर सकता है। अगेन इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप चैट जीपीटी से लिखवा लेंगे सब कुछ अच्छा हो जाएगा। आपने थोड़ी सी मेहनत करनी है, थोड़ी सी इनपुट रिक्वायर्ड होगी, या कोई प्रोग्रामर हायर कर लें, आपका अगर अच्छा आइडिया है तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप प्रोवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है कि पॉडकास्ट की जो वीडियोस होती हैं, लॉन्ग वीडियोस होती हैं, उनको शॉर्ट फॉर्म में आपने कन्वर्ट करना है, रील्स में कन्वर्ट करना है, और लोग चाहते हैं ऑटोमेटिकली वो कन्वर्ट हो, क्योंकि एक डेढ़ घंटे की पॉडकास्ट होती है, उसके अंदर कौन सा बंदा कब बात कर रहा है और कौन सा क्लिप निकालना है, वो सारी चीज़ें, इस तरह की चीज़ें आप छोटी छोटी ऑटोमेट करके पूरा एक सॉफ्टवेयर ना बनाएं, सिर्फ एक पार्ट ऑफ दैट सॉफ्टवेयर, ठीक है। उसके अंदर जैसे मैंने बताया कि ए आई जूमिंग है कि आप सिर्फ जूम इन जूम आउट कर रहे हैं, ठीक है, उसके साथ अलहदा एक ऑप्शन दे दें कि हाँ भाई शॉर्ट्स में भी कन्वर्ट कर देगा, साइज भी चेंज कर देगा, वो फिर आप एडिशन ऐड करते जा सकते हैं, वक्त के साथ साथ आप इसको इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन इस Passiveincome आइडिया के अंदर ना होने के बराबर investment है, आपने सिर्फ वेबसाइट खरीदनी है या आपने सिर्फ अपनी ऐप अपलोड करनी है प्ले स्टोर पे या गूगल स्टोर पे। तो बेसिकली ये हमारा passiveincome आइडिया है जो कि सूटेबल है स्टूडेंट्स के लिए भी, एंटरप्रेन्योर्स के लिए, कि जिसके पास एक आइडिया आया है और वो एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा है फ्री के अंदर और बाद में उससे रेवेन्यू जनरेट कर रहा है एडसेंस के थ्रू। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप आपने कुछ सीखा होगा और आई होप आपके आइडियाज होंगे जिनको आप इस तरह इंप्लीमेंट करेंगे और बहुत से पैसे कमाएंगे। तो this is it for today's video. I will see you in the next one. अल्लाह हाफिज़।